जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका MP ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर। आज हम एक नए टॉपिक के साथ, नए जोश के साथ आप सभी लोगों के समक्ष प्रस्तुत हैं। आज का हमारा टॉपिक है syllogism, जिसे हिंदी में बोलते हैं nyay nigman. दोस्तों, काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही सरल टॉपिक है, ठीक है। इसको मैं आपको आज इस तरीके से बताऊंगा कि आज के बाद आपसे कभी भी syllogism के टॉपिक पर गलती नहीं होगी, ठीक है। चलिए दोस्तों, एक एक करके सभी प्रकारों को हम समझ लेते हैं। दोस्तों, अभी तक आपने जो भी syllogism में पढ़ा है आप उसको थोड़ी देर के लिए भूल जाइएगा, ठीक है। जैसा मैं बोल रहा हूँ बस उसको समझ लेना है। सबसे पहले कंडीशन मैं बता रहा हूँ सभी की, ठीक है, आल की, आल की कंडीशन बता रहा हूँ कि सभी ए बी हैं। पहली कंडीशन क्या है, सभी ए बी हैं, सभी ए क्या हैं, बी हैं। इसका हमको डायग्राम बनाना सीखना है। सबसे पहले तो डायग्राम बनाना आना चाहिए। अगर डायग्राम बनाते नहीं आता है तो डेफिनेटली आपका आंसर जो है गलत होने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले syllogism में क्या इंपॉर्टेंट है, तो आप बोलेंगे सर डायग्राम, ठीक है। जितने भी प्रकार के डायग्राम होते हैं syllogism के अंदर, एक एक करके हम उसको समझेंगे। ये बेसिक पार्ट है, इसमें सिर्फ हमको some, all, some not, no, no one, ये कंडीशन वाली, ये वाली कंडीशन को पढ़ना है। आइदर और वाली कंडीशन के लिए पार्ट टू अपलोड किया जाएगा और साथ ही जो पॉसिबिलिटी वाला पार्ट होता है उसके लिए पार्ट थ्री। तो इस तरह से तीन पार्ट में हम पढ़ेंगे किसको, syllogism को। मोस्टली जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इसी पार्ट ए में हम सम्मिलित करेंगे, ठीक है। तो सम, सभी ए बी हैं, इसके लिए डायग्राम बनाना है हमको। तो सभी ए यानी कि जो ए है, सभी के सभी ए किसके अंदर हैं, बी के अंदर हैं, ठीक है। सभी के सभी जो ए हैं वो बी के अंदर हैं। इस तरीके से इसका डायग्राम बनेगा। ये है ए और ये रहा बी, ठीक है। चलिए डायग्राम समझ गए हम। अब इसके बाद हमको समझना है किसका, कुछ ए बी हैं। सभी की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, अब क्या लिख दूँ, कुछ ए बी हैं, तो इसको मिटा देते हैं। कुछ ए बी हैं, कुछ ए बी हैं, इंग्लिश वाले क्या लिखेंगे, सम ए आर बी, ठीक है। तो कुछ ए बी हैं, इसका डायग्राम कैसा बनेगा, कुछ जो ये ए हैं वो बी हैं। मतलब यहाँ पर क्या हुआ, सम का मतलब होता है कॉमन, मतलब ए और बी के बीच में कोई भी कॉमन पार्ट होना चाहिए। सम वाली कंडीशन का मतलब ही होता है कॉमन, ठीक है। अगर कॉमन पार्ट है तो सम वाली कंडीशन सही होगी, अन्यथा गलत होगी। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ए और बी के बीच में जो ये कॉमन पार्ट है ये डिफाइन करता है सम को, ठीक है। तो सम ए और बी के लिए आपको इस तरीके से डायग्राम बनाना है, ठीक है। फिर इसके बाद तीसरी कंडीशन हमारी some A are not B, कुछ ए बी नहीं है, ठीक है, कुछ ए बी नहीं है। इसका किस तरह से तरीके से डायग्राम बनेगा, तो ये मान लीजिए ए है और ये मान लीजिए क्या है, बी है। तो इसमें बोला कि कुछ ए मतलब कि कुछ ए ऐसे हैं जो कि बी नहीं है, और नहीं के लिए यूज करना है आपको क्रॉस, ठीक है। नहीं के लिए क्या यूज करना है, क्रॉस। मतलब जो ए का ये वाला हिस्सा है, जो ए का ये वाला हिस्सा है वो बी में नहीं जा, जा सकता, ठीक है। मतलब कुछ ए बी नहीं है, इस तरीके से ये वाला डायग्राम बनेगा, इसको आप समझ लीजिए। अब ये जो मैंने बोला कि ये वाला हिस्सा बी में नहीं जा सकता है, इसके बारे में मैं आगे बताऊंगा, अभी आप सिर्फ डायग्राम समझ लीजिए। कुछ ए बी नहीं है, इसका डायग्राम हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। चलिए चौथा है प्रकार नो ए इज बी, मतलब कि कोई ए बी नहीं है, कोई ए बी नहीं है। अगर ये ए है और ये बी है, ठीक है, तो इनमें कोई भी डायरेक्ट मतलब इनके बीच में रहेगा क्रॉस रिलेशन, कोई भी ए बी में नहीं है। जो ये क्रॉस रिलेशन है इसको आप गेट की तरह समझिए, गेट की तरह समझिए, मतलब कि कोई भी ए बी में नहीं जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि कोई ए बी में नहीं जा सकता है, कौन रोकेगा, ये क्रॉस रोकेगा, ठीक है। किसी ए का कोई भी हिस्सा बी में नहीं जाएगा। अब आगे समझते हैं इसके बारे में। आपने चारों डायग्राम में एक बार रिपीट कर देता हूँ। देखिए सभी ए बी हैं, मतलब कि ये है ए और ये है बी, तो सभी ए किस में हो गए, बी में हो गए, ये वाला बनाना है। दूसरा मैंने बताया कुछ ए बी हैं, तो जो ये कुछ ए थे ये क्या थे, बी थे, इसमें ये कॉमन पार्ट बनेगा, कुछ ए बी हैं। इसके बाद तीसरा मैंने बताया some A are not B, तो ए का कुछ ऐसा भाग है जो बी में नहीं जा सकता है। इस तरीके से बताया मैंने some A are not B, यानी कि कुछ ए बी नहीं है। फिर कोई ए बी नहीं है, no no A is B, यानी कि कोई भी ए बी नहीं है। इसका रिलेशन मैंने डायग्राम इस तरीके से बनाया। तो अब आपको समझ में आ गया होगा डायग्राम।
ठीक है, अब कुछ कंडीशन लेकर के हम समझते हैं। पहली कंडीशन मैं ले रहा हूँ सम ए आर बी, मतलब कि कुछ ए, अब आपको समझ में आ रहा होगा, कुछ ए बी है। ठीक है, कुछ ए क्या है, बी है, देख सकते हैं बीच में कॉमन पार्ट है ये वाला। ठीक है, तो सम ए आर बी का ये वाला डायग्राम बन जाएगा। और पहली कंडीशन ये, और दूसरी कंडीशन दी हुई है आपको नो बी इज सी, मतलब कि इस बी का सी से कोई रिलेशन नहीं है। ठीक है, कंडीशन आपको ये दी है सम ए आर बी, यानी कि कुछ ए बी हैं, हिंदी में क्या बोलेंगे, कुछ ए बी हैं और कोई बी सी नहीं है, नो बी इज सी, कोई बी सी नहीं है, कोई बी सी नहीं है। ठीक है, कुछ ए बी है ये वाला डायग्राम, और कोई बी सी नहीं है तो ये वाला डायग्राम, इस तरीके से आप समझ जाएंगे। ठीक है, ये पहला पहला कथन है, ये दूसरा कथन है। अब इसमें आपको समझ लेना है। अब मैं जो निष्कर्ष है वो खुद से बनाने की कोशिश करता हूँ और आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, अगर आपको निष्कर्ष एक में दिया है कि कुछ ए सी हैं, कुछ क्या है, कुछ ए सी हैं। ठीक है, तो कुछ ए सी हैं, कुछ का मैंने क्या बताया आपको, कॉमन पार्ट होना चाहिए, इस तरीके से कॉमन पार्ट होना चाहिए। तो क्या आपको ए और सी के बीच में कहीं पर भी कॉमन रिलेशन दिख रहा है? तो आप बोलेंगे कि सर नहीं दिख रहा है। ठीक है, तो ये कन, ये जो कंक्लूजन है ये क्या हो जाएगा, निष्कर्ष गलत हो जाएगा। कुछ ए सी है गलत हो जाएगा, क्योंकि ए और सी के बीच में कोई भी डायरेक्ट कॉमन रिलेशन नहीं है इस तरह का, इसलिए ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, समझ लिया आपने। चलिए इसके बाद दूसरी कंडीशन में दूसरा निष्कर्ष लेता हूँ, कुछ ए सी नहीं है, अभी लिया था कुछ ए सी है तो ये गलत हो गया था, अब मैं ले रहा हूँ कुछ ए सी नहीं है, सी नहीं है। ठीक है, अब हमने क्या ले लिया, कुछ ए सी नहीं है, तो आप देख सकते हैं ए का जो ये वाला पार्ट है, ए का जो ये वाला पार्ट है क्योंकि बी के अंदर है, और जब पूरा का पूरा बी सी में नहीं जा सकता है इस क्रॉस के कारण, तो इसके अंदर वाला पार्ट सी में नहीं जा सकता। ठीक है, क्योंकि बी वाला पूरा का पूरा पार्ट सी में नहीं जा सकता, क्यों? क्योंकि बीच में क्रॉस रिलेशन है, तो ये जो अंदर वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये भी सी में नहीं जा सकता। तो जो कुछ ए, कुछ ए सी नहीं है, यानी कि कुछ ए का ये वाला भाग सी नहीं है, ये कंडीशन क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। ठीक है, समझ गए आप लोग।
कुछ ए सी नहीं है ये सही हो जाएगा, जबकि कुछ ए सी हैं ये गलत हो जाएगा, क्योंकि कॉमन रिलेशन नहीं है दोनों में। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, दो कंडीशन देख लिए। जो तीसरी कंडीशन है हमारी वो ये है कि कोई बी सी नहीं है, कोई बी सी नहीं तो ये तो कथन ही है। ठीक है, सभी ए सी हैं, सभी ए सी हैं, सभी ए सी हैं। सभी ए सी का मतलब ये होता है कि जो ये ए ए है वो पूरा का पूरा होना चाहिए सी के अंदर। डायग्राम में सभी ए सी हैं, इस तरीके से डायग्राम बना था, तो सी के अंदर ये वाला सी के अंदर होना चाहिए ना ए को, लेकिन यहाँ पर नहीं है। तो जो सभी ए सी हैं ये भी कंक्लूजन क्या होगा, गलत होगा, क्योंकि जो ए है वो सी के अंदर नहीं है। ठीक है, इसलिए ये वाला जो सभी ए सी हैं गलत हो जाएगा। चलिए एक और एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। अभी ढेर सारे क्वेश्चन लिए गए हैं, अगर यहाँ पर समझ में नहीं आएगा तो क्वेश्चन के क्वेश्चन के माध्यम से समझ जाएंगे। ऑल ए आर बी पहला है, सभी ए बी हैं। ठीक है, सभी ए क्या हैं, बी हैं। और दूसरा है कोई बी सी नहीं है, कोई बी सी नहीं है। ये नहीं वाला जो है ये कंफ्यूजन पैदा करता है, इसलिए मैं इसको जोड़ दे के समझा रहा हूँ। आपसे नॉर्मल आल वाले बन जाएंगे, सम वाले बन जाएंगे, बट ये नॉट वाले में थोड़ी सी दिक्कत जाती है। ठीक है, और यहाँ पर आपने समझ लिया तो आइदर और वाले केस में आपको सहूलियत होगी। ठीक है, तो सभी ए बी हैं, इसका डायग्राम आप बना सकते हैं। अब इजीली बन जाएगा आपसे कि सभी ए मतलब ए को रख देना है किसके अंदर, बी के अंदर, तो सभी ए बी हो गए। ठीक है, अब कोई भी बी सी नहीं है, मतलब बी और सी के बीच में क्रॉस रिलेशन है, कोई भी बी उठाकर सी में नहीं ले जा सकते, इस क्रॉस का मतलब हम ये समझेंगे। ठीक है, अब बी को सी में नहीं ले जा सकते हैं तो एक बात बताइए, अगर ये ए बी के ही अंदर है ना, मतलब कि ये बी का ही पार्ट है, जब बी को सी में नहीं ले जाया जा सकता इस क्रॉस के कारण, तो क्या इस ए को सी के अंदर ले जाया जा सकता है? तो आपका आंसर आ जाएगा नहीं। मतलब अगर ऐसा पूछता कि सभी ए सी हैं, अगर आपका कंक्लूजन फर्स्ट होता कि सभी ए सी हैं, सभी ए क्या हैं, सी हैं, तो आपका क्या आंसर होता? गलत। मतलब ये निष्कर्ष क्या हो जाता? रॉन्ग हो जाता। क्योंकि अगर सभी के सभी के सभी बी सी में नहीं जा सकते तो ए बी का ही पार्ट है तो ए भी नहीं जाएगा सी में, तो सभी ए सी हैं, ये हो जाता गलत। ठीक है, इतना समझना है। मतलब सारा खेल किसका है? इस क्रॉस का है। आपने अगर ये समझ लिए कि इस क्रॉस से इस तरफ क्या आ सकता है और क्या नहीं आ सकता है, ये समझ लिए तो आपसे पूरा का पूरा बन जाएगा। ठीक है, अगर पूछता है कि कुछ ए सी है तो आप सिंपल सा बता देंगे ए और सी के बीच में कोई भी कॉमन रिलेशन नहीं है, कॉमन इस तरह का रिलेशन नहीं है, इसलिए सम ए सी, कुछ ए सी ये गलत हो जाएगा। ठीक है, कुछ बी सी है ये भी गलत हो जाएगा, जब पूरा का पूरा बी सी नहीं है तो कुछ बी सी ये भी गलत हो जाएगा। ठीक है, अभी यहाँ पर पॉसिबिलिटी की बात नहीं कर रहे हैं, पॉसिबिलिटी नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। यहाँ सिर्फ बेसिक आपको डायग्राम बनाना आना चाहिए और ये जो मैंने कंडीशन नॉट वाली बताई है इसको आना चाहिए। ठीक है, अब थोड़ा सा क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, सभी मछलियाँ पंछी हैं। देखिए, आपको अगर syllogism में डायग्राम बनाना है तो आपको शॉर्ट में यूज करना होगा, शॉर्ट फॉर्म। जैसे मछली को एम लिख दीजिए, ठीक है, मुर्गी को हिंदी से लिख दीजिए अगर सेम सेम फंस रहा है तो। जैसे मैं बनाता हूँ एक, ठीक है, मैंने बोला सभी मछलियाँ, मतलब जो सभी मछलियाँ हैं वो किसके अंदर हैं? पंछी के अंदर हैं। ठीक है, पंछी को लिख दिया पी से। और कुछ मुर्गियाँ मछली हैं, जो कुछ मुर्गियाँ हैं ये मछली के अंदर हैं, मछली इसके अंदर हैं क्या? मुर्गियाँ। इस तरीके से इसका डायग्राम बन जाएगा। ठीक है, कुछ मुर्गियाँ क्या हैं? मछली हैं। सभी मछलियाँ पंछी हैं, तो देखिए सभी मछलियों को मैंने पंछी के अंदर कर दिया, सिंपल सा जैसे बताया था बिल्कुल वैसे ही कर रहे हैं। इस सभी मछलियों को हमने पंछी के अंदर कर दिया। और कुछ मुर्गियाँ मछली हैं, यानी कि मछलियों के छोटे से पार्ट को हमने मुर्गियाँ नाम दे दिया। ठीक है, तो जैसा क्वेश्चन में बोला वैसा हमने डायग्राम बना लिया। अब बढ़ते हैं डायग्राम बनाने के बाद निष्कर्ष की तरफ। तो पहला निष्कर्ष है कुछ मुर्गियां पंछी हैं। ये जो कुछ मुर्गियां हैं क्या पंछी हैं? पहला कंक्लूजन है कुछ मुर्गियां पंछी हैं। तो ये जो कुछ मुर्गियां हैं ये पंछी, देखिए ये कंडीशन मैंने बताना भूल गया था। ठीक है, जैसे सभी ए बी हैं, सभी ए क्या हैं? बी हैं। यहीं पे समझा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। सभी ए बी हैं, ठीक है। तो इसका डायग्राम कैसे बनेगा? जो ए है सभी के सभी ए बी के अंदर हो गए। तो ऐसी कंडीशन में जो कुछ बी हैं, कुछ बी ए हैं, कुछ बी ए हैं, ठीक है, कुछ बी क्या है, ए हैं। आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा बी है, उसमें से कुछ ये बी का हिस्सा ए है, तो कुछ बी ए है, ये सही होता है, ठीक है, कुछ बी ए सही होता है। कैसे समझोगे आप लोग, ये पूरा का पूरा बी है, इसके अंदर ए है, ठीक है, तो कुछ बी ए है, क्योंकि ये बी का ही हिस्सा है जो कि ए है, तो कुछ बी ए ये सही होता है। और अगर आपसे जस्ट इसका रिवर्स बोला जाए कि कुछ, एक सेकेंड मिटा देता हूँ पहले, कुछ ए बी है, क्या बोला जाए, कुछ ए बी है, यानी कि सम ए आर बी, कुछ ए बी है, इस तरीके से बोल दिया जाए तो ये कंडीशन हो जाती है गलत। क्यों? क्योंकि जो ए है ये पूरा का पूरा बी में है, मतलब कि सभी ए बी हैं, तो जब सभी ए बी हैं तो कुछ ए बी हैं, ये वाली कंडीशन क्या हो जाती है, गलत, ठीक है। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। सेम इस प्रॉपर्टी का यूज करेंगे हम लोग यहाँ पर इस क्वेश्चन में। आपसे क्या बोला गया है कि कुछ मुर्गियाँ पंछी हैं, मतलब ये जो कुछ मुर्गियाँ हैं वो पंछी हैं क्या? तो आप बोलेंगे सर ये तो सभी, देखिए सभी की सभी मछलियाँ पंछी हैं और मछली के अंदर मुर्गी है, तो सभी की सभी मुर्गियाँ भी, सभी की सभी, सभी मुर्गियाँ पंछी हो जाएंगी, सभी मुर्गियाँ क्या हो जाएंगी, पंछी हो जाएंगी, ठीक है। तो सभी मुर्गियाँ पंछी हो जाएंगी, क्योंकि देखिए सभी मछली क्या है, पंछी हैं, तो सभी की सभी मुर्गियाँ पंछी हो जाएंगी। तो ये वाली कंडीशन जो कि क्वेश्चन में दी है, सभी कुछ मुर्गियाँ पंछी हैं, ये हो जाएगी गलत, ठीक है। कुछ मुर्गियाँ पंछी हैं, पहली कंडीशन क्या हो जाएगी हमारी, गलत, ठीक है, क्योंकि सभी मुर्गियाँ पंछी हैं तो कुछ मुर्गियाँ पंछी, ये वाली गलत हो जाएगी। दूसरा निष्कर्ष है कोई पंछी मुर्गी नहीं है, मतलब ये कोई पक्षी मुर्गी नहीं है। तो देखिए नहीं आया, नहीं के लिए आपको क्या ढूंढना है, क्रॉस रिलेशन। इस पूरे डायग्राम में आपको कहीं भी क्रॉस नहीं दिख रहा है, तो बिना दिमाग लगाए भी आप कर सकते हो कि दूसरा नंबर सीधे सीधे गलत कर दो। जब नहीं है तो क्रॉस रिलेशन चाहिए, डायग्राम में क्रॉस रिलेशन है नहीं तो सीधे सीधे गलत कर लो, हम समझ भी लेते हैं। कोई पंछी मुर्गी नहीं है, मतलब पक्षी का कोई सा भी भाग मुर्गी में नहीं ले जाया जा सकता, ये बोल रहा है। तो पंछी और मुर्गी के बीच में इस तरीके से क्रॉस रिलेशन नहीं है, इसलिए ये गलत हो जाएगा, ठीक है। मतलब इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ना तो एक सही है और ना ही दूसरा सही है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी ये हो जाएगा, डी नंबर, ना तो एक और ना ही दो, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। अब ये पहला क्वेश्चन था इसलिए इसमें ज़्यादा टाइम लगाए हैं, अब जल्दी जल्दी करेंगे। कुछ जूते कोट हैं, तो कुछ जूते क्या बना देना है आपको, कोट बना देना है, ठीक है। कुछ जूते कोट, और कुछ कोट बटन हैं, ये जो कुछ कोट हैं ये हैं बटन। चलिए ठीक है, मैं इनको ऊपर लिखता हूँ, अंदर आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। जो कुछ जूते हैं, जे फॉर जूते, वो हैं कोट, के फॉर कोट, और कुछ कोट बटन है, यानी कि कुछ कोट क्या है, बटन, बटन को लिख देता हूँ बी। इस तरीके से ये डायग्राम बन जाएगा। निष्कर्ष है कोई बटन जूता नहीं है, तो कोई भी बटन जूता नहीं है, नहीं आ गया, चाहिए क्या, क्रॉस रिलेशन, जो कि नहीं है, डायग्राम में नहीं है क्रॉस रिलेशन, तो पहला निष्कर्ष क्या हो जाएगा, गलत। और दूसरा क्या है, कुछ जूते बटन हैं, ये जो कुछ जूते हैं ये बटन हैं, इस तरीके से। तो जूते और बटन के बीच में सम की कंडीशन में मैंने क्या बताया था, कुछ ए बी है, मतलब कि कुछ ए का भाग और बी के बी के भाग के बीच में कॉमन होना चाहिए। सम की कंडीशन के लिए दोनों के बीच में कॉमन होना चाहिए, ठीक है। तो जूते और बटन, ये है जूते, ये है बटन, इन दोनों के बीच में कोई भी कॉमन भाग दिख रहा है आपको, तो बोलेंगे कि नहीं दिख रहा है, तो दूसरा भी जो कंक्लूजन है वो हो जाएगा गलत। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि जूते को आपने इस तरफ क्यों बनाया, इस तरफ बना लेते तो कॉमन बन जाता। तो इसका जो syllogism है ये कम से कम ओवरलैपिंग को फॉलो करता है। मतलब यहाँ पर अगर देखिए, यहाँ पर इस तरीके से अगर इसको बनाए होते इस तरीके से, तो ये एक दो तीन चार जगह कट करता, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच जगह कट करता, यहाँ पर दो जगह, तो मिनिमम ओवरलैपिंग रूल को फॉलो करता है। इसलिए जो जूते और कोट के बीच में रिलेशन है वो यहाँ पर बनेगा और कोट और बटन के बीच में यहाँ पर बनेगा। तो कोई भी मतलब कुछ जूते बटन हैं, कुछ जूते बटन हैं, ये कंडीशन क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, दोनों के बीच में कॉमन रिलेशन नहीं दिख रहा है। तो इसका भी राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ना तो एक ना ही दो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, सभी बैट लड़के हैं, तो जो बैट हैं सभी के सभी के सभी बैट क्या हैं, वो लड़के हैं। तो बैट को लिखता हूँ मैं बी से, लड़के को लिखता हूँ एल से, ठीक है। और सभी के सभी लड़के क्या हैं, ग्लोब हैं, तो ये जो लड़के हैं ये भी किसके अंदर आ जाएंगे, ग्लोब के अंदर। ये इसका डायग्राम हो गया। ये किस क्या है, बैट, ये क्या है, लड़के, और ये है ग्लोब, ठीक है। चलिए कंक्लूजन की तरफ चलते हैं, निष्कर्ष की तरफ चलते हैं। तो कुछ ग्लोब बैट हैं, ये जो कुछ ग्लोब हैं ये बैट हैं। तो मैंने अभी जस्ट पहले क्वेश्चन में आपको समझाया था कि अगर सभी ए बी हैं तो कुछ बी ए सही होता है, कुछ बी ए क्या होता है, सही होता है। तो ये वाली जो कंडीशन अभी हमने देखी, कुछ जी यानी कि कुछ ग्लोब बैट हैं, पहली कंडीशन क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। दूसरा, सभी बैट ग्लोब हैं, जो ये सभी बैट हैं क्या वो ग्लोब के अंदर हैं? ये जो सभी के सभी बैट हैं क्या वो ग्लोब के अंदर हैं? तो आप बोलोगे सर हाँ, ग्लोब बैट के अंदर हैं। तो ऑप्शन नंबर दो भी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, मतलब इसका राइट आंसर होगा ई, एक और दो दोनों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, कुछ डॉक्टर नर्स हैं, मतलब कि कुछ जो डॉक्टर हैं वो नर्स हैं। इस तरीके से डायग्राम बनेगा। ये कौन है, डॉक्टर, और ये है नर्स। मैं डी से डॉक्टर और एन से नर्स लिखता हूँ। सभी नर्स पेशेंट हैं, मतलब ये जो नर्सें हैं ये सभी की सभी नर्सें किसके अंदर हैं, तो ये हैं पेशेंट के अंदर। ठीक है, इस तरीके से डायग्राम बन जाएगा। चलिए अब निष्कर्ष की ओर बढ़ते हैं। अब डायग्राम तो I think आपको समझ में आ जाता होगा। देखिए उसने बोला सभी नर्स पेशेंट है, तो इस नर्स को पेशेंट के अंदर कर देना है, और बोला कि कुछ डॉक्टर नर्स हैं, तो इन डॉक्टर को और नर्स के बीच में कॉमन पार्ट बना देना है जो कि ये है। ठीक है, तो इस तरीके से डायग्राम में अब कोई दिक्कत नहीं जा रही होगी। चलिए, सभी डॉक्टर पेशेंट हैं क्या? तो सभी के सभी डॉक्टर पेशेंट हैं, यानी कि जो सभी के सभी डॉक्टर हैं क्या वो पेशेंट के अंदर हैं? तो आप बोलोगे नहीं सर, ये वाला जो पार्ट है, जो इतना पार्ट है, इस तरफ का पार्ट है, ये तो पेशेंट के अंदर नहीं है। तो ये जो कंक्लूजन वन है वो क्या हो जाएगा, गलत। ठीक है, दूसरा, दूसरा निष्कर्ष क्या है, कुछ, कुछ पेशेंट डॉक्टर हैं, मतलब कि जो ये कुछ पेशेंट हैं वो डॉक्टर हैं। तो देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए जो कॉमन पार्ट है ये कौन है, डॉक्टर, और ये कौन है, पेशेंट है। तो पेशेंट का ही कुछ पार्ट है डॉक्टर, मतलब कि कुछ में मैंने आपको बताया था कि पेशेंट और डॉक्टर कुछ में कॉमन पार्ट होना चाहिए। तो हमारे सब्जेक्ट क्या है इसमें, पेशेंट और डॉक्टर हैं, मतलब पी है और डी है। पी और डी के बीच में क्या कहीं कॉमन रिलेशन है? तो आप बोलोगे हाँ सर है, ये पूरा का पूरा पी है और ये डी है, और इन दोनों के बीच में ये क्या है, कॉमन पार्ट है। तो कुछ की कंडीशन फॉलो हो जाएगी, यानी कि कुछ पेशेंट डॉक्टर हैं, ये हो जाएगा सही। ठीक है, तो इसके लिए ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, केवल दो, ऑप्शन नंबर बी केवल दो। चलिए पांचवें में बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पांचवा है हमारा, सभी नेता अच्छे कार्यकर्ता हैं। जो सभी नेता हैं वो अच्छे कार्यकर्ता हैं, और सभी अच्छे कार्यकर्ता अच्छे वक्ता हैं। तो इसमें अच्छे को ध्यान नहीं देना, सिर्फ सभी देखिए।
जो सभी नेता हैं, ठीक है, इस तरीके से बना लेता हूँ मैं, ये जो नेता हैं वो कार्यकर्ता हैं, सभी नेता क्या हैं, कार्यकर्ता हैं, अच्छे कार्यकर्ता हैं, तो ये नेता हो गए और ये हो गए कार्यकर्ता को के से लिख देते हैं, ठीक है। सभी नेता अच्छे कार्यकर्ता हो गए और सभी अच्छे कार्यकर्ता वक्ता हैं, तो जो ये अच्छे कार्यकर्ता थे ये भी किसके अंदर आएंगे, ये आएंगे वक्ता के अंदर। वक्ता को लिख देते हैं बी से, ठीक है। ये बन गया हमारा डायग्राम। सभी नेता किसके अंदर, अच्छे कार्यकर्ता के अंदर, और सभी अच्छे कार्यकर्ता अच्छे वक्ता के अंदर। चलिए निष्कर्ष है, कुछ अच्छे कार्यकर्ता नेता हैं, जो ये कुछ अच्छे कार्यकर्ता हैं वो नेता हैं। तो अब मैं बार-बार नहीं बताऊंगा, सिंपल सा ये कंडीशन सही होती है, ठीक है, क्योंकि जो नेता है वो अच्छे कार्यकर्ता का ही एक भाग है, कुछ भाग है, तो कुछ की कंडीशन सही होती है बाहर से अंदर की ओर। तो पहला कंक्लूजन क्या हो गया, सही। फिर सभी अच्छे वक्ता नेता हैं। दूसरा क्या है, जो सभी अच्छे वक्ता हैं वो नेता हैं। अब ये बताइए, ये सभी के सभी वक्ता क्या नेता के अंदर हैं? सभी अच्छे वक्ता नेता है, ये कंक्लूजन है। तो क्या सभी के सभी वक्ता नेता के अंदर हैं? तो आप बोलोगे नहीं सर, जबकि नेता वक्ता के अंदर है ना। उसमें बोला कि सभी अच्छे वक्ता नेता के अंदर हैं, तो ये कंक्लूजन क्या हो जाएगा, गलत, ठीक है। सभी वक्ताओं को नेता के अंदर नहीं लाया जा सकता, मतलब नहीं है वो, तो ये गलत हो जाएगा। तो इसके लिए ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, पहला, केवल एक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी आतंकवादी मनुष्य हैं, ठीक है, आतंकवादी भी मनुष्य होते हैं, ठीक है, सभी आतंकवादी क्या हैं, मनुष्य हैं। तो इसका बता बना देते हैं, ये सभी आतंकवादी को डाल देते हैं मनुष्य के अंदर, ये है मनुष्य और ये है आतंकवादी, ठीक है। और सभी मनुष्य खराब हैं, मनुष्य क्या है, किसके अंदर आ जाएंगे, खराब के अंदर। सभी मनुष्य हो गए खराब, खराब को लिख देते हैं के से। तो देखिए क्या लिखा था, सभी के सभी आतंकवादी, मतलब ये सभी आतंकवादी किसके अंदर आ गए, मनुष्य के अंदर, तो मनुष्य हैं, सभी आतंकवादी क्या है, मनुष्य हैं, ठीक है। फिर सभी मनुष्य खराब हैं, मतलब ये जो मनुष्य हैं सभी के सभी, ये किसके अंदर आ गए, खराब के अंदर आ गए। तो दोनों डायग्राम आपने समझ लिए, ठीक है। चलिए अब जाते हैं सीधे कंक्लूजन में। सभी आतंकवादी खराब हैं, ये जो सभी के सभी आतंकवादी हैं क्या ये खराब के अंदर हैं? सभी की कंडीशन तो यही बोलती है ना कि अंदर होना चाहिए, है ना, कि सभी के सभी आतंकवादी क्या खराब के अंदर है, तो आप बोलोगे हाँ हैं। तो ऑप्शन नंबर जो मतलब कि कंक्लूजन एक है वो हो जाएगा सही।
कंक्लूजन दो में पहुंचते हैं। कोई मनुष्य आतंकवादी नहीं हो सकता, कोई मनुष्य आतंकवादी नहीं हो सकता। तो नहीं आपने देखा, क्रॉस रिलेशन पूरे डायग्राम में नहीं दिख रहा है, तो आपको सिंपल सा लगा देना है गलत। ठीक है, फिर भी समझ लेते हैं। कोई मनुष्य, मनुष्य कहाँ है? ये है। कोई भी मनुष्य आतंकवादी नहीं हो सकता। आतंकवादी कहाँ है? ये। तो ऐसे कैसे नहीं हो सकता यार, जब आतंकवादी मनुष्य के अंदर है तो क्यों नहीं होगा? इसी का कॉमन पार्ट है ना ये, तो मनुष्य का ही कॉमन पार्ट है आतंकवाद, आतंकवादी, तो ये हो सकता है। और वैसे भी मैंने आपको बताया नहीं दिखे डायग्राम में क्रॉस रिलेशन नहीं है, आपको सीधे से गलत लगा देना है। ठीक है, तो इसका भी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, केवल एक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन है हमारा, कुछ समाज सेवक अनुसरण करता है। मतलब कुछ समाज सेवक क्या है? अनुसरण करता है। समाज सेवक को मैंने एस से और अनुसरणकर्ता को ए से लिख दिया। फिर है कुछ अनुसरणकर्ता प्रसिद्ध हैं, तो ये जो कुछ अनुसरणकर्ता हैं वो क्या है? प्रसिद्ध हैं। ठीक है, लीस्ट ओवरलैपिंग रूल कहलाता है ये। ठीक है, इसलिए इसको इस तरफ लेते हैं, मैं शायद बता चुका हूँ पिछले पिछले में, ठीक है, पिछले क्वेश्चन में। तो इस तरीके से क्या हो गया, कुछ समाज सेवक अनुसरण करता है, समाज सेवक और अनुसरण के बीच में ये कॉमन पार्ट, और कुछ अनुसरणकर्ता प्रसिद्ध हैं, तो ये कॉमन पार्ट दिख गया आपको। चलिए डायग्राम के बाद सीधे निष्कर्ष में आप थोड़ा स्पीड बढ़ाएंगे। ठीक है, कुछ समाज सेवक प्रसिद्ध हैं क्या? कुछ समाज सेवक प्रसिद्ध हैं क्या? समाज सेवक और प्रसिद्ध के बीच में कॉमन रिलेशन दिख रहा है तो नहीं, दूर दूर रिलेशन नहीं है, ये इस तरफ है, ये इस तरफ है, तो पहला कंक्लूजन गलत। फिर कुछ अनुसरणकर्ता समाज सेवक हैं क्या? जो कुछ अनुसरणकर्ता हैं वो समाज सेवक हैं, हाँ सर हैं, क्योंकि इन दोनों के बीच में कॉमन रिलेशन है। ठीक है, अच्छे से देख लीजिए, ये हैं समाज सेवक और ये हैं अनुसरणकर्ता, इन दोनों के बीच में ये है कॉमन रिलेशन, तो सम की कंडीशन क्या होगी? फॉलो होगी, तो दूसरा हो जाएगा सही, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही होगा, केवल दो। चलिए नेक्स्ट, सभी ग्रेजुएट कुर्सियां हैं। ठीक है, सभी ग्रेजुएट क्या हैं? कुर्सियां, मतलब कि ग्रेजुएट को करना पड़ेगा किसके अंदर? कुर्सियों के अंदर। ये G for graduate, K for कुर्सी, और सभी कुर्सियां टेबल हैं, तो कुर्सियों को अंदर कर दो किसके? टेबल के। ठीक है, कुर्सियों को अंदर कर दिए किसके? टेबल के। अब निष्कर्ष पे चलो, सभी ग्रेजुएट टेबल हैं क्या? जो ये सभी के सभी ग्रेजुएट हैं, ये जो ग्रेजुएट हैं वो टेबल के अंदर हैं क्या? तो आप बोलोगे हाँ सर हैं, तो सम की कंडीशन तो ऑल की कंडीशन तो फॉलो हो गई, सही है। ठीक है, सभी टेबल ग्रेजुएट हैं, जो सभी की सभी टेबल हैं क्या वो ग्रेजुएट के अंदर हैं? तो आप बोलोगे सर नहीं है, तो दूसरी कंडीशन क्या हो जाएगी? गलत। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? केवल एक। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए केवल एक। चलिए नौमा है, प्रत्येक मंत्री एक विद्यार्थी हो है, ठीक है, मतलब प्रत्येक का मतलब भी वही है, एवरी, ठीक है, जो ऑल होता है इसको ईच भी लिखते हैं, एवरी भी लिखते हैं, तो कन्फ्यूजन नहीं होना है। ये सब किसकी कंडीशन है, ऑल वाला डायग्राम ही बनेगा इसके लिए, ऑल के लिए, ईच के लिए, एवरी के लिए, ठीक है। इसी तरह से नो के लिए भी नो, नो वन, ठीक है, इस तरीके से बनते हैं। आइदर और वाला केस पढ़ेंगे तो उसमें सब हम कॉम्प्लीमेंट्री जब पेयर बताएंगे आपको तो उसमें आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर सिर्फ आप बेसिक डायग्राम बनाना सीखिए और किस तरीके से चीज़ें काम कर रही हैं वो सीखिए, ठीक है। नौवां क्वेश्चन है, डायग्राम बनाते हैं। प्रत्येक मंत्री एक विद्यार्थी, मतलब कि जो मंत्री हैं वो विद्यार्थी के अंदर है, ठीक है, एम और विद्यार्थी को लिखता हूँ बी से, ठीक है। हिंदुस्तानी अपन लोग तो हिंदी वाले वर्ड यूज कर रहे हैं, नहीं तो मिनिस्टर और विद्यार्थी को एस स्टूडेंट लिखते हैं ना। प्रत्येक विद्यार्थी अनुभवहीन है, जो ये प्रत्येक विद्यार्थी है ना, यानी कि सभी विद्यार्थी कैसे हैं, अनुभवहीन है, अनुभवहीन के अंदर है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि अनुभवहीन के हीन है तो वो क्रॉस रिलेशन लगा दो आप, ठीक है, मतलब उनमें अनुभव नहीं है। आपको सिर्फ ये देखना है कि प्रत्येक मंत्री एक विद्यार्थी है तो मंत्री को डाल दो आप विद्यार्थी के अंदर। फिर देखा आपने प्रत्येक विद्यार्थी अनुभवहीन है तो प्रत्येक विद्यार्थी को डाल दो अनुभवहीन के अंदर, बस ये डायग्राम बना लिए। अब चलो कंक्लूजन की तरफ। प्रत्येक मंत्री अनुभवहीन है, मतलब जो प्रत्येक मंत्री है, सभी मंत्री अनुभवहीन हैं क्या? तो आपका आंसर होगा हाँ सर, सभी के सभी मंत्री किसके अंदर हैं, अनुभवहीन के अंदर हैं। तो जो कंक्लूजन वन है, निष्कर्ष एक है, सही हो जाएगा। इसी तरह से दूसरा देखो, कुछ अनुभवहीन विद्यार्थी हैं क्या? कुछ अनुभवहीन विद्यार्थी हैं, तो मैंने आपको बताया बाहर से अंदर की ओर सम की कंडीशन फॉलो होती है, ठीक है, क्योंकि ये जो बी है ना, विद्यार्थी हैं, वो अनुभवहीन का ही तो पार्ट है, इसलिए कुछ अनुभवहीन विद्यार्थी सही हो जाएगा, तो दोनों सही हो जाएंगे। आंसर हो जाएगा ई नंबर, एक और दो दोनों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ शिक्षक अनुसरण करता हैं, जो कुछ स्टूडेंट हैं, टीचर हैं, वो अनुसरण करता है, तो सम, सम की कंडीशन है तो कॉमन बनेगा, ठीक है, अच्छे से बनाते हैं कॉमन पार्ट ये। तो ये क्या है, शिक्षक को मैं लिख देता हूँ टी और अनुसरण को लिख देता हूँ ए, ठीक है। फिर बोला कुछ अनुसरणकर्ता प्रसिद्ध हैं, तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है शायद, है ना, इस तरीके का कर चुके हैं, ये प्रसिद्ध हो जाएगा। तो कुछ शिक्षक प्रसिद्ध हैं क्या, कुछ टीचर प्रसिद्ध में जाएंगे, आप बोलेंगे नहीं जाएंगे। दूसरा, कुछ अनुसरणकर्ता शिक्षक हैं, कुछ अनुसरणकर्ता शिक्षक हैं, इन दोनों के बीच में कॉमन पार्ट है, तो ये हो जाएगा सही, ठीक है। ये कर चुके हैं क्वेश्चन, इसके लिए ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा, ठीक है, केवल दो। अब ये है, कुछ समर्पित आत्माएं फरिश्ते हैं, बहुत भयानक शब्द लिखा हुआ है, ठीक है। बना लेते हैं, कुछ की कंडीशन बना लेते हैं। ये बना कुछ का डायग्राम। ये समर्पित आत्माओं को मैं एस लिखता हूँ और फरिश्ते को एफ लिखता हूँ, ठीक है। सभी समाज सेवक फरिश्ते हैं, तो जो सभी समाज सेवक है ना वो किसके अंदर है, फरिश्ते के अंदर है, ये समाज सेवक हैं, ठीक है। डायग्राम बनाना आ गया तो समझ लीजिए आपसे सब बन जाएगा syllogism के अंदर, इसलिए एक एक चीज़ को ध्यान में देते चलिएगा। सभी के सभी जो सभी स, कुछ समर्पित आत्माएं, तो कुछ की कंडीशन में कॉमन बना दिए, कुछ समर्पित आत्माएं फरिश्ते हैं बना दिए। फिर बोला कि सभी समाज सेवक, ये जो सभी समाज सेवक हैं वो फरिश्ते हैं, मतलब फरिश्ते के अंदर आना चाहिए समाज सेवकों को, यही ना कह रहा है। तो इसका डायग्राम इस तरीके से बनेगा। चलिए निष्कर्ष, कुछ समर्पित आत्माएं समाज सेवक होते हैं, ठीक है। कुछ सम, कुछ जो समर्पित आत्माएं हैं वो समाज सेवक हैं क्या, तो आप देख सकते हैं कुछ समाज सेवक स, और सॉरी समाज सेवक बोला है, नहीं समर्पित आत्माएं बोला है, ठीक है ठीक है। ये कुछ समर्पित आत्माएं और समाज सेवक के बीच में कोई भी कॉमन पार्ट आपको दिख रहा है क्या? आप बोलेंगे सर नहीं दिख रहा है, तो पहला कंक्लूजन क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि समाज सेवक को मैंने यहाँ पे क्यों नहीं बना दिया इस तरीके से ताकि ये कंडीशन सही हो जाए, तो आप वही याद रखना है, लीस्ट ओवरलैपिंग रूल, कम से कम ओवरलैपिंग रूल को फॉलो करता है कौन, syllogism. इसलिए पहली कंडीशन क्या होती है, गलत, कॉमन रिलेशन नहीं बनेगा समर्पित आत्मा और समाज सेवक के बीच में। फिर है कुछ समाज सेवक समर्पित आत्माएं होती हैं, ठीक है। कुछ समाज सेवक यानी कि कुछ जो ये समाज सेवक हैं वो समर्पित आत्माएं हैं, तो इसका रिवर्स है जस्ट, तो ये भी गलत हो जाएगा। ना तो समाज, समाज सेवक समर्पित आत्माओं में जाएंगे, ना तो समर्पित आत्माएं समाज सेवक में आएंगी। तो इस तरीके से ये दोनों क्या हो जाएंगे, गलत, ना तो एक और ना ही दो। Option number D will be right answer, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर बारह है, सभी बल्ब टेबल हैं। सभी बल्ब क्या हैं, टेबल हैं, तो बना देते हैं। ये सभी के सभी जो बल्ब हैं, सभी के सभी जो बल्ब हैं वो किसके अंदर आ जाएंगे, टेबल के अंदर, ठीक है। सभी बल्ब क्या हैं, टेबल हैं। कुछ बल्ब पॉट हैं, अब कुछ बल्ब पॉट हैं तो बल्ब और पॉट के बीच में रिलेशन बनाना पड़ेगा आपको इस तरीके से, ठीक है। कुछ बल्ब क्या हैं, पॉट हैं, तो ये जो बल्ब का थोड़ा सा पार्ट है वो क्या कहला जाएगा, पॉट, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है। कुछ बल्ब पॉट हैं, इसी बल्ब के अंदर बताया है, बल्ब और पॉट के बीच में रिलेशन कैसा है। कुछ बल्ब पॉट हैं तो बल्ब का कुछ हिस्सा अपन ने ले लिए और उसको बता दिए कि ये पॉट है। इसी तरह से पहला क्या था, सभी बल्ब टेबल हैं, तो वो तो सिंपल था, तो डायग्राम बन गया। चलते हैं निष्कर्ष की ओर। निष्कर्ष है सभी पॉट टेबल हैं क्या, सभी के सभी पॉट, ये पॉट हैं कलर चेंज कर लें, ठीक है। ये जो पॉट हैं क्या वो टेबल के अंदर हैं, तो आप बोलोगे हाँ सर अंदर हैं, तो पहला क्या हो जाएगा, सही। कोई पॉट टेबल नहीं है, क्या कोई पॉट और टेबल नहीं देखा, क्रॉस रिलेशन डायग्राम में दिख रहा है, नहीं दिख रहा, तो सीधे से गलत कर दिया करो, ठीक है। कुछ पॉट टेबल हैं क्या, और जो कुछ पॉट हैं वो टेबल हैं क्या अंदर से बाहर की ओर, ये पूरे के पूरे पॉट टेबल के अंदर हैं, तो जो कुछ पॉट टेबल हैं ये हो जाती है कंडीशन गलत। तीसरी क्या हो जाएगी, गलत। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, केवल एक, ऑप्शन नंबर ए। इसको मैं शुरू में अच्छे इसीलिए अच्छे से समझा रहा था ये वाली कंडीशन को, क्योंकि ये बार बार कंफ्यूज पैदा करती है। आपको लगता है कि पॉट तो टी के अंदर, पॉट टी के अंदर है तो ये सम वाली कंडीशन भी फॉलो हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। जब पॉट आल की कंडीशन फॉलो कर रहा है, मतलब कि सभी के सभी पॉट टी के अंदर हैं, तो सम टी इज पॉट ये गलत हो जाता है, मतलब कुछ पॉट, कुछ पॉट टेबल हैं ये गलत हो जाता है, ठीक है। चलते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए केवल एक सही हो जाएगा। चलते हैं तेरहवें क्वेश्चन के अंदर ऊपर। सभी चूहे घटिया हैं, घंटियाँ हैं, सॉरी घटिया नहीं है, चूहे तो मूसक सवारी है किसकी, गणेश जी की, तो उसको घटिया नहीं बोलना, घंटियाँ हैं, ठीक है। चूहे, चूहे को मैं सी से लिखूं कि आर से, आर से लिख देता हूँ, थोड़ा थोड़ा अंग्रेजी भी आनी चाहिए। सभी चूहे क्या हैं, घंटियाँ हैं, तो रेट, सभी के सभी रेट किसके अंदर हैं, घंटिया के अंदर है, घंटियाँ, वेल लिख देते या घंटियाँ, चलो घंटी लिख, वेल लिख देता हूँ मैं, ठीक है। बी लिख देता हूँ इसको और इसको आर। सभी घंटियाँ कार हैं, जो ये सभी की सभी बैल हैं वो किसके अंदर हैं, कार के अंदर, यानी कि सी के अंदर है, ठीक है। देखो आपको जब डायग्राम बनाना है तो शॉर्ट फॉर्म ही लिखना है, बहुत सारा लिखोगे टाइम जाएगा, कोई मतलब नहीं है। चलिए निष्कर्ष, सभी घंटियाँ चूहे हैं, सभी की सभी जो घंटियाँ हैं क्या वो चूहे हैं, मतलब इस बैल को, बैल यानी कि ये घंटियाँ क्या आर के अंदर हैं, चूहे के अंदर हैं, तो आप बोलोगे नहीं, घंटियाँ तो चूहे के अंदर नहीं है, तो पहली कंडीशन क्या हो जाएगी, गलत। दूसरा देखो, कुछ कार ना ही घंटी और ना ही चूहे हैं, कुछ कार ऐसी हैं जो ना तो घंटी हैं और ना ही, ना तो घंटी हैं और ना ही चूहे हैं, ठीक है। इसमें ये पूछा गया है, मतलब कुछ कार ऐसी हैं जो ना तो घंटी हैं और ना ही चूहे हैं, तो आपको मैंने क्या बताया, नहीं दिख रहा है, क्रॉस रिलेशन नहीं है, नहीं में क्या चाहिए, क्रॉस रिलेशन, पूरे डायग्राम में क्रॉस रिलेशन नहीं दिख रहा है, तो इसको सीधे से गलत कर देना है, ठीक है। इसके बाद कोई कार चूहा नहीं है, मतलब कि कोई भी कार चूहा नहीं है, नहीं आ गया, क्रॉस रिलेशन नहीं है, गलत लगा दो, मतलब इसमें कोई भी अनुसरण नहीं करता है। आपको मैं बार बार बोल रहा हूँ, नहीं मतलब क्रॉस, नहीं मतलब क्रॉस, और क्रॉस रिलेशन कैसे बनता है स्टार्टिंग में बता चुके हैं।
चौदह, सभी रोड पेड़ हैं, मतलब कि सभी रोड क्या हैं, पेड़ हैं। रोड को मैं आर से लिखता हूँ, पेड़ को टी से लिख देता हूँ, ठीक है। और कोई पेड़ साबुन नहीं है। चलो अब आया नहीं वाला सिस्टम, तो इसको मैं यहाँ पे बना देता हूँ, कोई भी जो पेड़ है वो साबुन नहीं है, साबुन मतलब सोप, ठीक है। चलिए कंडीशन समझ में आ गई होगी, डायग्राम अब कोई दिक्कत नहीं है यार, इतने बार कर चुके है ना। निष्कर्ष यानी कि जो कंक्लूजन है, कोई साबुन रोड नहीं है, कोई साबुन रोड नहीं है। तो देखिए कोई साबुन और रोड के बीच में हमको क्या चाहिए, क्रॉस रिलेशन चाहिए नहीं के लिए, तो है। तो पहली कंडीशन क्या हो जाएगी, सही। इसका मतलब ये होता है कि ये जो टी है ना, ये पूरा का पूरा टी इस एस के अंदर नहीं आ सकता और ना ही ये एस इस टी के अंदर जा सकता। इस क्रॉस रिलेशन का मतलब ये होता है, मतलब एक गेट की तरह कार्य करता है। एस को आप उठा करके टी में नहीं ले जा सकते, टी को उठा करके एस में नहीं ले जा सकते। तो एक बात बताइए, टी के अंदर ही तो आर है, अगर एस को टी में नहीं ले जा सकता हूँ मैं तो आर में तो डेफिनेटली नहीं ले जा पाऊँगा, ठीक है। तो एस टी कोई साबुन रोड नहीं है, ये कोई साबुन यानी कि ये जो साबुन है वो रोड नहीं है, ये कंडीशन हो जाएगी सही, क्योंकि एक्चुअली नहीं है, एक्चुअल नहीं है। और दूसरा, कुछ पेड़ रोड हैं, क्या ये कुछ जो पेड़ हैं, कुछ पेड़ क्या वो रोड हैं, तो बाहर से अंदर की ओर सम की कंडीशन फॉलो करती है, अब आपसे गलत नहीं होगा, सही हो जाएगा। तीसरा, कोई रोड साबुन नहीं है, ये जो कोई भी रोड है वो साबुन नहीं है, किस रोड को साबुन में नहीं ले जा सकता। जब पूरा का पूरा टी साबुन में नहीं जा सकता तो उसके अंदर है आर, ये भी साबुन के अंदर नहीं जा सकता, तो कुछ रोड सॉरी कोई रोड साबुन नहीं है, ये भी हो जाएगा सही। समझ में आ गया होगा अब, ठीक है। तो तीनों सही हैं, यानी कि सभी अनुसरण करते हैं, ऑप्शन नंबर ई। चलिए पंद्रहवां क्वेश्चन है हमारा, कुछ होटल ईंटें हैं, मतलब होटल और ईंट के बीच में कैसा रिलेशन है, कॉमन। ये है होटल, ये है ईंट, ईंट को मैं लिख देता हूँ ई से, ठीक है। कुछ होटल ईंट हो गई। सभी केले ईंट हैं, मतलब कि जो सभी के सभी केले हैं ना वो किसके अंदर हैं, ईंट के अंदर हैं, ठीक है। केले फॉर बनाना। तो सिंपल सा है, हमने डायग्राम समझ लिया। कुछ होटल ईंट है, मतलब होटल और ईंट के बीच में ये कॉमन पार्ट बना दिए, और सभी के सभी जो केले हैं वो ईंट हैं, मतलब कि केले पूरे के पूरे अंदर हो जाएंगे ईंट के, ठीक है। ये बना लिया। चलो अब जाते हैं निष्कर्ष में। कुछ केले होटल हैं, कुछ केले होटल हैं क्या, होटल ये वाले पार्ट और ये वाले केले के बीच में कॉमन रिलेशन दिख रहा है, आप बोलेंगे नहीं दिख रहा, तो पहला क्या हो गया, गलत, ठीक है। दूसरा, कुछ ईंटें होटल हैं क्या, जो कुछ ईंटें हैं वो होटल हैं क्या, तो आप बोलोगे हाँ, ईंटों और होटल के बीच में तो कॉमन रिलेशन बन रहा है, तो ये डेफिनेटली सही हो जाएगा।
दूसरा सही हो जाएगा। तीसरा, कोई केला होटल नहीं है, कोई केला होटल नहीं है, नहीं मिल गया, क्रॉस रिलेशन नहीं है, सीधे गलत कर दिया करो, ठीक है। कोई केला होटल नहीं है, क्रॉस रिलेशन नहीं दिख रहा तो सीधे सीधे क्या कर दिया करो, गलत कर दिया करो। इसका राइट आंसर हो जाएगा दूसरा, यानी कि केवल दो सही है, ठीक है। ऑप्शन इसमें दिख नहीं रहा, केवल दो सही है। इसमें क्या बोला, कोई के, केला होटल नहीं है, मतलब कि कोई भी केला होटल नहीं है, तो ये तो डेफिनेटली गलत है क्योंकि क्रॉस साइन नहीं है। कुछ केले होटल हैं क्या, कुछ केले होटल हैं, कुछ केले होटल हैं, तो ये भी गलत है क्योंकि कॉमन रिलेशन नहीं है। कुछ ईंटें ईंट होटल हैं, कुछ ईंट होटल हैं, ये सही है। तो इसका जो राइट आंसर होगा केवल दो होगा, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन नहीं है, केवल दो अनुसरण करता है, इसका राइट आंसर होगा। चलिए सोलहवां है, कुछ किताबें लैंप हैं, कुछ जो किताबें हैं वो लैंप हैं, यानी कि जो बुक हैं वो लैंप हैं, और कुछ लैंप सरिया हैं, ये कुछ जो लैंप हैं वो क्या है, सरिया हैं, एस हैं। ये तो बहुत ही सिंपल है, इसमें आपको बताना है निष्कर्ष। देखिए कुछ किताबें सरिया हैं क्या, बुक और सरिया के बीच में कॉमन रिलेशन है, आप बोलोगे नहीं है, सीधे गलत करो। दूसरा, कुछ स, कोई सरिया किताब या लैंप नहीं है, कोई सरिया किताब या लैंप नहीं है, नहीं आ गया मतलब क्रॉस रिलेशन नहीं है, गलत कर दो। तीसरा, सभी सरिया लैंप हैं, सभी की सभी सरिया लैंप के अंदर हैं क्या, तो आप बोलोगे नहीं, ये तो गलत है, ठीक है। सभी सरिया लैंप है मतलब ये सभी की सभी सरिया लैंप के अंदर होनी चाहिए, लेकिन ये तो नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा कोई अनुसरण नहीं करता है, ऑप्शन नंबर चार। सत्रह है, सभी टेबल बक्से हैं, मतलब ये जो टेबल है ये किसके अंदर है, बक्से के अंदर, ये है टी, ये है बक्सा बी। कुछ बक्से खिड़कियां हैं, जो कुछ बक्से हैं ये किसके अंदर हैं, खिड़कियों के अंदर हैं, ठीक है, इतना समझ लिए। कुछ टेबल क्या हैं, सभी टेबल बक्से हैं, तो सभी टेबल को हमने बना दिया बक्से के अंदर, और कुछ बक्से खिड़कियां हैं, मतलब कि जो बक्सी बक्से और खिड़कियों के बीच में ये कॉमन पार्ट बना दिए, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हम कहाँ पर, कंक्लूजन की तरफ। पहला है कुछ टेबल खिड़कियां हैं क्या, कुछ जो टेबल हैं वो खिड़कियां हैं क्या, तो आप देख सकते हैं दोनों में कॉमन रिलेशन नहीं है। कुछ की जो कंडीशन होती है ये कॉमन रिलेशन, तो टेबल और खिड़कियों में कोई भी कॉमन रिलेशन नहीं है, इसलिए ये हो जाएगा गलत। दूसरा है सभी टेबल बक्से हैं क्या, मतलब कि सभी के सभी टेबल बक्से के अंदर हैं क्या, तो आप बोलोगे हाँ सर हैं, सभी के सभी टेबल बक्से के अंदर, मतलब ये सही हो जाएगा।
सभी, सॉरी, सभी बक्से टेबल हैं, उल्टा पढ़ दिया मैंने, कंक्लूजन थोड़ा सा उल्टा पड़ गया है। <clears throat> पहला क्या है, गलत है, कुछ टेबल खिड़कियां नहीं है, और सभी बक्से टेबल बोल रहा है, मतलब कि सभी के सभी ये बक्से टेबल के अंदर हैं क्या, तो आप बोलोगे नहीं है, तो ये कैसा हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। फिर कोई खिड़की टेबल नहीं है, नहीं मिला, मतलब कि ये भी गलत है, कोई खिड़की टेबल नहीं है, बीच में क्रॉस रिलेशन नहीं दिख रहा है, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, कोई अनुसरण नहीं करता है, ऑप्शन नंबर ए। अठारह में चलो, कोई कमरा बाघ नहीं है, मतलब जो ये कमरे को मैं लिख, ये जो कमरा है और ये जो बाघ है यानी कि टाइगर है, ठीक है, ये कमरा है, ये बाघ है, इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं, क्रॉस रिलेशन है, मतलब कोई कमरा बाघ नहीं है। कमरे को लिख देता हूँ मैं रूम और बाघ को लिख देता हूँ टाइगर, ठीक है। तो कोई कमरा बाघ नहीं है। सभी बाघ बकरियां हैं, ये जो सभी बाघ हैं ना, ये किसके अंदर हैं, तो आप बोलोगे बकरियों के अंदर। बकरी को लिख देता हूँ मैं जी से, बा से लिख देता हूँ, ठीक है, बा से बकरी। सभी के सभी टाइगर अंदर हो गए किसके, अच्छे से बना देते हैं इस तरीके से। <clears throat> यहाँ पर कमरा बनाया, क्रॉस रिलेशन किसके साथ, बाघ के साथ, ये हो गया रूम और टाइगर। अब और ये जो पूरा का पूरा टाइगर है वो किसके अंदर है, सभी बाघ क्या हैं, बकरियां हैं, मतलब ये हो जाएगा, ये जो बाघ हैं वो आ जाएंगे बकरियों के अंदर, तो ये हैं बकरियां और ये हैं टाइगर, ठीक है, इस तरीके से। अब आप ध्यान दीजिएगा, ये जो क्रॉस रिलेशन है वो किसके साथ है, टाइगर के साथ है, ना कि पूरी की पूरी बकरियों के साथ, ठीक है, ये ध्यान देना। चलो बढ़ते हैं निष्कर्ष की ओर। डायग्राम आप समझ गए। पहला निष्कर्ष, पहला निष्कर्ष हमारा, कुछ बकरियां कमरे हैं, मतलब कुछ बकरियां कमरे हैं, ये बकरियां हैं और ये कमरे हैं। कुछ के लिए कंडीशन क्या होती है, कॉमन रिलेशन, इस तरीके से कॉमन रिलेशन दोनों में दिख रहा है क्या, तो आप बोलोगे सर नहीं दिख रहा, गलत करो। दूसरा, सभी बकरियां कमरे हैं, सभी की सभी जो ये बकरियां हैं क्या वो इस कमरे के अंदर हैं, तो आप बोलोगे नहीं है, दूसरा भी गलत। तीसरा, कुछ बकरियां बाग हैं क्या, ये जो कुछ बकरियां हैं, कुछ बकरियां क्या बाग हैं, तो आप बोलोगे हाँ सर बाग हैं, क्योंकि ये जो बक ये जो बाग हैं ये भी बकरियों का भाग है और सम की कंडीशन बाहर से अंदर की ओर फॉलो होती है, ठीक है, तो ये कुछ बकरियां बाग हैं, ये हो जाएगा सही। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये तीन हो जाएगा, ठीक है। आइदर और का केस पूछ रहा है तो आइदर और चेक कर लेते हैं किसमें, आइदर और का केस तो लगेगा नहीं, तो इसमें जो है केवल तीसरा सही हो जाएगा, ठीक है, केवल तीसरा सही हो जाएगा कि कुछ बकरियां बाघ हैं, ये वाला सही हो जाएगा ऑप्शन, इसका केवल तीसरा सही हो जाएगा, ठीक है, ये वाला। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
सेम क्वेश्चन उन्नीसवां, उन्नीसवां क्वेश्चन है, कुछ कार रोड हैं, मतलब कि कुछ जो कार हैं वो क्या हैं, रोड हैं। ये है कार और ये है रोड। कुछ रोड बस हैं, कुछ रोड क्या हैं, ये बस हैं, तो ये तो सिंपल सा आपसे बन जाएगा। कुछ रोड क्या कार हैं क्या, पहला कुछ रोड कार, रोड और कार के बीच में कॉमन रिलेशन दिख रहा है, कलर चेंज करके दिखा देता हूँ। रोड और कार के बीच में ये कॉमन रिलेशन है तो सही हो जाएगा। दूसरा, कुछ बस कार हैं क्या, कुछ बस, बस और कार के बीच में कॉमन रिलेशन है, नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। तीसरा, कुछ बस रोड हैं क्या, तो ये जो कुछ बसें हैं, कुछ बस और रोड के बीच में कॉमन रिलेशन दिख रहा है तो ये सही हो जाएगा। तो दो और तीन फॉलो करते हैं, ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा। ठीक है, बीसवां है, कुछ व्यक्ति शेर हैं, <clears throat> मतलब कि व्यक्ति और शेर के बीच में कॉमन रिलेशन बनाना, व्यक्ति को मैं मैन लिख देता हूँ, शेर को लिख देता हूँ लायन, ठीक है। और सभी लोमड़ियाँ शेर हैं, मतलब जो लोमड़ियाँ हैं ना वो किसके अंदर हैं, शेर के अंदर, तो लायन के अंदर है लोमड़ियाँ, ये क्या है, लोमड़ियाँ हैं। समझ गए आप लोग। देखिए व्यक्ति और शेर के बीच में सम कंडीशन है, यानी कि कॉमन पार्ट बनाना चाहिए, बना दिए। सभी लोमड़ियाँ शेर हैं, मतलब लोमड़ियों को शेर के अंदर करना होगा तो कर दिए। अब चलते हैं निष्कर्ष की तरफ। निष्कर्ष कहता है कि कुछ लोमड़ियाँ व्यक्ति हैं क्या, जो ये कुछ लोमड़ियाँ हैं, सॉरी ये कुछ लोमड़ियाँ हैं, ये क्या व्यक्ति हैं, तो आप देख सकते हैं लोमड़ी और व्यक्ति के बीच में कॉमन रिलेशन नहीं है इस तरीके से, तो ये पहली कंडीशन क्या हो जाएगी, गलत। दूसरी है, कुछ शेर व्यक्ति हैं क्या, मतलब जो ये कुछ लायन हैं वो व्यक्ति हैं क्या, तो आप बोलोगे हाँ सर हैं, दोनों के बीच में कॉमन है ये वाला पार्ट, ठीक है, ये वाला पार्ट कॉमन है ना लोमड़ी और व्यक्ति के बीच में, सॉरी शेर और व्यक्ति के बीच में, शेर और व्यक्ति के बीच में ये पार्ट कॉमन है तो ये सही हो जाएगा। तीसरा क्या है, सभी शेर लोमड़ी हैं, जो सभी के सभी ये शेर हैं वो इस लोमड़ी के अंदर हैं क्या, लोमड़ी के अंदर हैं क्या ये पूरे के पूरे शेर, तो आप बोलोगे सर नहीं है, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा केवल दो, ऑप्शन नंबर ये सी नंबर हो जाएगा केवल दो। तो इस तरीके से दोस्तों हमने syllogism के जो बेसिक थे डायग्राम बना करके और बेसिक क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। इसके बाद हम आइदर और केस लेकर आएंगे, फिर इसके बाद <clears throat> जो पॉसिबिलिटी वाले केस होते हैं उनको पढ़ लेंगे। इसके साथ ही हमारा syllogism ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।